ये पहला लोगसभा चुनाव है जब हम स्वर्गिय राम विलाज पासवान जी की अनुपस्थिती में लड़ रहे हैं राम विलाज जी सामा जी की न्याय के सच्चे साधक थे और हाजीपूर के पती उनका लगाव हाजीपूर के पती उनका समर्पन ये हमेशा हमेशा याद रहेगा हाजीपूर के लिए उनके सपनों को पूरा करने के लिए हम सब संकल्प बद्ध है साथियों चार जून बहुत दूर नहीं है चार जून को सुबह के इस समय सबकी नजर टीवी पर होगी रेडियो पर होगी सोशल मिडिया खंगालते होंगे और आप जो आशिदवाद दे रहे हैं वो चार जून को एक के बाद एक भाजपा एंडिये के बिजय की और आगे बढ़ता जाएगा और चुनाव के परणाम क्या कहेंगे चुनाव के परणाम क्या कहेंगे फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार एंडिये को दिया आपका वोट केंद्र में मोदी की मजबूत सरकार बनाएगा RJD, Congress या India Alliance को तो अगर किसी ने गलती से भी बटन दबा दिया गया तो उसका वोट तो बेकार जाना जाना तय है और बिहार के लोग तो समझदार है वो बेकार जाने वाली कीज कभी करते ही नहीं है और इसलिए अपना वोट सरकार बनाने के लिए देजिए देश बनाने के लिए देजिए आपके भविश्चे के लिए आपके बच्चों के उजवल भविष्चे के लिए दीजिए आपका वोट NDA को दीजिए साथियो बिहार के लोगों के सामर्थ और बिहार के लोगों के समझदारी का मैं बहुत सम्मान करता हूँ लेकिन मुझे ये देखकर दुख भी होता है कि सामाजिक न्याय के नाम पर लालतेन वालों ने बिहार में कितनी अंधेर गर्दी फैलाई इन लोगों ने बिहार के लोगों को गरीब और अभाव में धकेल दिया जंगल राज दिया इन लोगों ने सब को बरबाद किया और खूद अपने आलिशान महल खड़े कर दिये क्या ऐसे लोग बिहार का कभी भी बला कर सकते हैं क्या कर सकते हैं क्या आर जेडी कॉंग्रेस में बिहार को आगे बढ़ाने की इच्छा शक्ती ही नहीं है वे तो सोच रहे हैं अभी जितना समय बचा है खुद का जितना लूट सके लूट ले वो अपने बच्चों को सैट करने में लगे हैं उनको आपके बच्चों की परवान नहीं है आप लोग यहाँ एक कहावत कहते हैं ना ना निमन गितिया गाईव ना मडवा में जाईव आर जेडी कॉंग्रेस का हाल यही है यह लोग विकास के कारियों से भागते हैं क्योंकि उसमें महनत लगती है खुद को खपाना होता है इन लोगों के नकारे पन्ने बिहार के कई अमुल्य दसक बरबाद किये हैं ऐसे लोगों से हमें बिहार को बचा कर रखना है भाई और बहनों आर जेडी हो कॉंग्रेस हो इन दोनों पार्टियों ने अब पुष्टी करण को अपना सबसे बड़ा राजनितिक हथियार बनाया है आजकल आप देखते होंगे इंडी एलाइंस का हर दल राम मंदिर के लिए बद्धी बद्धी बाते कर रहा है राम मंदिर को गाली देकर उसका बहिश्कार करके ये आपको चिढा रहे है क्या ऐसे लोगों को आप माप करेंगे क्या ऐसे लोगों को कोई माप कर सकता है क्या साथियों आरजेडी कॉंग्रेस की प्राफिक्ता आप लोग नहीं है बलकि उनका अपना वोट बैंक ही है अभी आपने सुना होगा बिहार में जंगल राज लाने वाले जो बैक्ती है जो चारा गोटाले में अदालत ने सजा की हुई है बुनेगार माना है उन्होंने अभी अभी एक बयान दिया उन्होंने कहा कि मुसल्मानों को आरक्षन दिया जाना चाहिए और वो भी पूरा का पूरा यानि दलीतों, पीछडों, आदिवासियों को मिलने वाला पूरा आरक्षन यब सिर्फ मुसल्मानों को देना चाहते हैं भाईव बहनों मैं भी आपी तरह अती पीछडे समाज से आता हूँ मैं जानता हूँ ऐसा सुन करके उनकी बेचेनी कितनी बढ़ जाती है उनको लगता है हमारा तो भविश्य डूप जाएगा हमारे दलीत भाईवें हमारे आदिवासि भाईवें हमारे पिछडे हमारे अती पिछडे अगर धर्ब के आधार पर आरक्षन के नाम पर उनको बाबा साब ने जो अतिकार दिया है संविधान ने जो अतिकार दिया है वो अगर लूट लिया जाएगा तो इनकी तो आने वाली सारी पीडिया बरबाद हो जाएगी लेके बंगमी ने न बाबा साब की परवा है न इने संविधान की परवा है क्या बिहार का बलीत हो पीछडा हो आधिवासी हो ये हमारे समाज के लोग अपना हक आरजीडी कॉंग्रेस वालों को चिनने देंगे क्या चिनने देंगे क्या और मैं आपको गारंटी देता हूँ जब तक मोदी जिन्दा है ये आपके अधिकारों पर डाकान नहीं डाल सकते ये आपके आरख्चन को चिन नहीं सकते वो समझ ले वो भक्त चला गया कि आपने महिलाओं को मिलने वाले आरख्चन के कागज फाड़ दिये थे आगे अगर ऐसी कोई कोशिस करेंगे तो लेने के देने पड़ जाएंगे साथियों ये बीजेपी है एंडिये है जो सामाजी न्याय की पहरेदार है आदेश में SC, ST, OBC के सबसे अधिक MP, सबसे अधिक MLA के बीजेपी और NDA के है केंद्रिय मंत्री मंदल में 60% मंत्री इनी वर्गों के है इतना ही नहीं, 2014 में जब हमारी सरकार बनी तो हमने एक दलित बेटे रामनार कोविर जी को राश्पती बनाया और अब आदी समाची समाच की बेटी द्रवपदी मुर्मु जी हमारे देश की राश्पती न केनाते मारधरसन कर जी ये होती है भागीदारी, ये होता है सबका साथ सबका विकास का मंत्र भाजी और बहनों, कॉंग्रेस आरजेडी ने मिलकर बिहार के अनेक पेडियों को उनके सपनों को तबाह किया है और आज जब यहां इतनी बड़ी मात्राम है, माताए बहने आशिरवात देने आई है चालिस चाल से लटका हुआ एक मामला, आरजेडी वालों ने पार्लामेंट में जिसको जिन कागजों को छीन करके फार दिया था, वो मामला था, इस देश की माताए बहनों को पार्लामेंट में, एसेमली में अधिकार देने का, आरक्षण देने का और इसके कारण, यारजेडी की मानचिक्ता के कारण, कॉंग्रेस की विक्रुत मानचिक्ता के कारण महिलाओं को अधिकार नहीं मिला, यह आपका भाई, माता यह आपका बेटा आपने जम मुझे वहाँ सेवा करने के लिए बेजा न, मैंने नई सउंसद बनते ही महिलाओं के लिए आरक्षन का भी काम पूरा कर दिया है यह आरजेडी वाले इसके विरोधी है, अगर यह दुबारा कोशिश की आने की, तो यह भी छिल लेंगे आप मानके चलिये आरजेडी के राज में हाँ, सिरिफ अफ़राण और फिरोती उद्योग ही फला फुला हाजीपूर ने तो देखा है, कैसे यहाँ के उद्योग गंदे सब चौपट हो गए आरजेडी कॉंग्रेस ने बिहार को सिर्फ पलायन दिया, बिहार को सिर्फ तबाही दी, साथियो मोदी विख्षित बिहार, विख्षित भारत के संकत को लेकर निकला है और मोदी का, NDA का, ट्रेक रिकॉर्ड क्या है? हमारा ट्रेक रिकॉर्ड ब्रस्टाचारियों को खोज करके सजा देने का है मैं देश को आप लोगों को एक आंकडा देता हूँ, आप लोग ध्यान से सुनेंगे आंकडा, यह आपको काम आएगा यह जो टीवी आप पर आप नोटों के पहाण देखते हैं, यह राजनिताओं के यहां से पकड़े जाते हैं यह गरीब का पैसा है, और यह गरीब के पैसा की लूट मुझे सोने नहीं देती है भाईयों जब केंदर में यह RGD और कॉंग्रेस वाले सरकार चलाते थे, तब यह ED, ED, ED जो कर रहा है न, यह क्यों चिला रहे हैं मैं बताता हूं यह ED ने उस समय कितना रुपिया जब तकिया था, मैं बताओं उस समय उनों ने कॉंग्रेस के दस साल में सिरफ 35 लाख रुपिया जब तकिया था, पूरे देश में से 10 साल में 35 लाख 35 लाख रुपिया मतलब, जो बच्चा स्कूल जाने का बैग लेके जाता है न, वो बैग में आ जाएं स्कूल बैग में भर जाएं, इतने 35 लाख रुपिया जब तकिया था और चोरी करने वाले चोरी कर रहे थे मोदी ने ये जो चोरों ने रुपिया पैसा गरीबों का लूटा है उनके यहां सर्च की दस साग में मोदी ने कितना रुपिया जब तक यह बताओ मोदी ने 2200 करोड रुपिया जब तक यह है उन्होंने जो पैसा जबत किया था वो स्कूल बैग में आ जाए इतना था मोदी ने जो पैसा जबत किया है अगर उन पैसों को ले जाना है तो जो छोटे ट्रक आते ने सत्तर ट्रक लगते हैं सत्तर ट्रक सेवन जीरो कहा एक स्कूल बैग वाला पैसा और कहां 70 टक भरकर के पैसा और ये चोरों को निंद उड़ गई हैं और इसलिए मोधी को गाली दे रहे साथियों इन लोगों ने आपको लूट कर नोकरी के बडले जमीने लिखवा कर दिल्ली और देश में जो जायदाद बनाई है वो अब सब इजन्सों ने जब्त कर ली है और मैं आपको बरोसा गारंटी देता हूँ जितने गरीब से जमीन छीनी है वो बच करके नहीं जाएगा साथियों मोदी के सेवा काल में भारत में देश की अर्थववस्ता तेजी से आगे बढ़ रही है और जब अर्थववस्ता आगे बढ़ती है तो उतने ही रोजगार के भी मोके पैदा होते हैं पिछले दस साल में बिहार में एक हजार चार सो किलोमेटर नई रेल लाइने बिचाई गई बिहार में चार सो से अधीक रेलिवेब फ्लाइ ओवर और अंडर पास बने कोई मुझे बताईए कि आप बिना रोजगार को एक काम हुआ होगा क्या चुमंतर करके जैसे रूपिये ले जाते हैं वैसे पुलिया भी बन जाती होगी क्या कुसी को तो रोजगार मिला होगा ना तब जाकर के बना होगा पिछले दस साल में बिहार में तीन हजार तीन सो किलोमेटर के नेशनल हाइवे बने हैं मुझे कोई बताएं भाई बुद्धिमान तीन हजार तीन सो किलोमेटर हाइवे क्या बिना रोजगार दिये बन जाते हैं क्या लगातार चौड़े हो रहे हाइवे हो एक्सप्रिस्व हो बिहार में खाद के कार खाने का काम हो थरमल पावर प्लांट हो गंगा नदी पर बन रहे हैं अन्यकों बड़े पूर हो पटना में मैट्रों में चल रहा कारिय हो नेच्रल गैस का नेटवर्क हो गाउं गाउं तक उजवला की गैस पहुंचाने का नेटवर्क हो ये सब रोजगार की गारंटी होते हैं रोजगार की गारंटी लेकिन जो अपने बाब जादा की कमाई खा करके जीते हैं उनको रोजगार क्या होता है कि समझ तक नहीं है जी अभी मोदी ने ताय किया है कि बहार के 90 से जादा रेलवे स्टेशनों को आधुनिक बनाये जाएगा क्या ये बिना रोजगार पैदा किया होगा क्या पिछले 10 साल में मोदी ने देश के 4 करोड पक्के घर बनाकर गरीबों को दिये हैं अकेले बिहार में ही 40 लाग पक्के घर बनवाए गए इन गरों के लिए जो सिमेंट सरी आया है इन बालू आया है वो भी बहले की दुकान से ही तो गया है इन सबका लाब बिहार के नवजवानों को ही तो हुआ है उन्हें रोजगार के व्यापार कारोबार के नए अउसर मिले हैं साथियों मोदी के वारिस मोदी के वारिस कौन है है आपके पाद कोई नाम कि भी मोदी इसको दे करके जाएगा कोई नाम नहीं है क्यों मोदी के वारिस आप है मोदी के वारिस आप है मोदी के वारिस आपका परिवार है मोदी के वारिस आपके बच्चे है और मुझे वारिस में आपको सब कुछ दे करके जाना है मुझे आपको सुक्चेन की जिंदगी दे करके जाना है मुझे आपको आपके बच्चों के उजवल भविश्य की गारंटी दे करके जा रहा है मुझे आपको विक्सित भारत आपके हाथ में सौफ करके जाना है और इसलिए मैं हर कोशिश कर रहा हूँ कि युगों के हर सपने पूरे हो वो हर काम कर सके अपने सारे सपनों को सिद्ध कर सके आपको जानकर खुसी होगी सिर्फ मुद्रा योजना में बिहार में डाई लाग करोड रुपिय की मदद युवाओं को दी गई है डाई लाग करोड और वो भी मोदी की गारंटी पर इन युवाओं से गारंटी नहीं मागी उनसे उनकी संपत्ति का हिसाम नहीं मागा मोदी को बिहार के नवजवानों पर परोसा है उनको मैं रुपिय दूँगा वो डबल कर देंगे और बैंक का लोज भी वापिस कर देंगे यह मेरा परोसा है यह तिल लाग करों रुपिये यहां दली अति पिछडे पिछडे युवाओं को मिले महिलाओं को मिले इस यहां लाखों काम शुरू हुए यहां 42 अहीद पुरे बिहार में तूरिजम आधारी रोजगार के अजबुद संभावना है यहां बुद्ध सरकीट योजना के तहरे काम चल रहा है इस ते भी शेत्र में रोजगार के नए अउसर बनेंगे साथ को विक्सित बिहार विक्सित भारत के लिए आपको 20 मई को जादा से जादा मतदान करना है करोगे जादा से जादा मतदान करोगे पुराने रेकॉर्ड तोड़ेंगे राम विलाद को जितने वोट मिले है मुझे चिराग के लिए उससे जादा वोट चाहिए राम विलाद जी के आत्मा को चिराग के जीतने से सांती नहीं होगी राम विलाज को मिले वोट से जादा वोट मिलेंगे सब जाकर के राम विलाजी को शांती होगी और इसलिए इस बार जब आप वोट देंगे न तो एक वोट की ताकत है आपके चिराग का जीतना और उसी वोट के आत्मा है राम विलास को स्रद्धावंजली भाईयो बेहनो मैं चिराग के लिए इसलिए नहीं आया कि उसको मुझे जिताना है तो जितने वाला ही है मैं यहां आया हूँ राम विलास जी का कर्ज चुकाने के लिए मेरे अनन्ने साथी रहे राम विलास जी और इसलिए मैं सामने से यहां आया हूँ मुझे मालूम है यहां का पन्राम आप लोगों ने टाय कर लिया है चिराग के प्रती मेरा प्यार इसलिए है मैं पब्लिक लिए आम तोर पर बोलता नहीं जो किना आज बोल देता हूँ चिराग जब पहली बात पार्लामेंट में आये तो मैं तो इतना ही जानता था राम विलास जी के बेटे हैं लेकिन मैं देखता था उनके विहवार में राम विलास जी के बेटे होने का गुरूर का नामो निशान नहीं था ये बहुत बड़ी बात है और मैं इसके लिए उनकी माता जी को सारे क्रेडिट देता हूँ आपने इसको ऐसा समस्कार दिया गुरूर का नामो निशान नहीं दूसरी बार मैंने एक बार हमारी कैबिनेट में कही थी शायद चिराग को भी पता नहीं होगा राम विलास जी कैबिनेट में थे मैंने कहा कि मैं देखता हूँ कि चिराग जब पार्लामेंट चलती है वो पूरे दिन सदन में बैठता है स्वारी मैं जरा तूतारी कर देता हूं कि मैंने उसको बेटे के तरह देखा है वरनाव हमारे माननिय साफसाद है पूरा